नमस्कार मित्रों, Sharad Purnima कब है, Sharad Purnima का इतना महत्व क्यों है और इस दिन माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए क्या-क्या काम किए जाने चाहिए, तो यही सब जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मित्रों। Sharad Purnima का विशेष महत्व होता है क्योंकि इस दिन चंद्रमा 16 कलाओं से परिपूर्ण होते हैं और इसी दिन माँ लक्ष्मी जी का समुद्र से प्रकट्य हुआ था, यानी समुद्र से माँ लक्ष्मी जी निकली थी। और इस दिन माँ लक्ष्मी जी पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं और जो भी भक्त माँ की सच्ची भक्ति करते हैं उन पर अपनी कृपा बरसाती हैं। Sharad Purnima 2022 में 9 October 2022 को है। इस दिन चंद्रमा 16 कलाओं से परिपूर्ण होते हैं। गोमती व्रत नाम से भी जाना जाता है। पौराणिक मान्यता है माँ लक्ष्मी जी समुद्र से इसी दिन प्रकट हुई थी। इसी कारण इस दिन माँ लक्ष्मी जी धरती में आती हैं और अपने भक्तों पर कृपा बरसाती। इस दिन चंद्र दर्शन करने से सभी बीमारियों से छुटकारा मिलता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार Sharad Purnima के दिन कुछ उपाय करने से व्यक्ति की काफ़ी सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं और उसके साथ ही धन, वैभव, खुशहाली और संपदा आती है। आइए जानते हैं Sharad Purnima पर कौन-कौन से कार्य और उपाय कर सकते हैं। यदि मित्रों पैसे की तंगी चल रही है तो आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए Sharad Purnima की रात माँ लक्ष्मी जी की पूजा करके उन्हें 5 कौड़ियाँ चढ़ाएं और दूसरे दिन इन 5 कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अपने धन स्थान पर रखें। इससे पैसे की तंगी दूर हो जाती है। दूसरा उपाय है मित्रों, यदि घर में कोई सदस्य बीमार रहता है तो Sharad Purnima के दिन सफ़ेद चावल दूध से बनी खीर छत पर रखें जहां पर चंद्रमा की किरणें पड़ती हैं और दूसरे दिन इस खीर को भगवान को भोग लगाकर उस रोगी व्यक्ति को खिलाने से उसका रोग दूर हो जाता है। तीसरा उपाय कर सकते हैं मित्रों, इस दिन हनुमान जी के सामने चौमुखी दीपक जलाने से व्यापार में वृद्धि होती है और नौकरी में प्रमोशन मिलती है। इसके साथ ही अगला उपाय है मित्रों, Sharad Purnima के दिन माँ तुलसी को सफ़ेद रंग की मिठाई का भोग लगाया जाता है। भोग लगाने से माँ लक्ष्मी जी के साथ भगवान विष्णु जी की कृपा भी प्राप्त होती है।
Sharad Purnima वाले दिन एक काम और आप कर सकते हैं। Sharad Purnima पर माँ लक्ष्मी जी को सिंघाड़ा, दही, मखाना, पताशा और पान का भोग लगाएं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जी की विशेष कृपा जातक को मिलती है। तो इन छोटे से मोटे कामों को करके आप Sharad Purnima वाले दिन माँ लक्ष्मी जी की पूरी कृपा प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपको भी आज की हमारी यह जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता अवश्य लिखें।